Good morning children, welcome to Hindi class. Children, जैसा कि आपको पता है हम हिंदी का व्याकरण कर रहे हैं। तो व्याकरण में हमने निबंध कर लिया है, मेरा जन्मदिन, पालतू पशु गाय, उसके ऊपर हमने टिक भी लगा दिया है। उसके बाद हमने पिछले वीडियो में पत्र किया था फीस माफ़ी के लिए प्रार्थना पत्र, तो इसके ऊपर भी हमने टिक लगा दिया है। अभी हम करेंगे आपकी कहानी मूर्ख बंदर, ठीक है। तो कहानी के आगे भी टिक लगा देंगे। कौन सी कहानी करेंगे? मूर्ख बंदर। हमने कहानी नहीं करनी, आपके सिलेबस में सिर्फ इस कहानी की शिक्षा, ठीक है, और भावार्थ है, ठीक है। आपने एग्ज़ाम के लिए सिर्फ शिक्षा और भावार्थ लर्न करना है। तो ये जो कहानी है आपके बुक में ही है, Grammar की बुक में। तो Grammar की बुक का पेज नंबर 110 खोलेंगे सभी। Grammar की बुक का पेज नंबर 110, ठीक है। तो पेज नंबर 110 पे ये आपकी Grammar की बुक में हिंदी की कहानी है। कहानी है आपकी मूर्ख बंदर, ठीक है। तो चलिए मैं आपको कहानी पढ़ लेते हैं। कहानी पढ़ने के बाद मैं आपको बता दूंगी कि आपको इसका क्या-क्या करना है। आपने सिर्फ शिक्षा और भावार्थ करना है। तो देखेंगे, नदी के किनारे एक पेड़ था। उस पेड़ पर एक बंदर रहता था और उसी पेड़ पर चिड़िया का एक घोंसला भी था, ठीक है। सेम पेड़ था, एक ही पेड़, उस पे एक बंदर भी रहता था और एक चिड़िया का घोंसला भी था। एक बार बहुत ज़ोर से बारिश आई, बंदर तो पूरा भीग गया और ठंड से कांपने लगा, लेकिन चिड़िया अपने घोंसले में आराम से बैठी रही, वह ज़रा भी नहीं भागी। बारिश रुकने पर चिड़िया ने बंदर को सलाह दी। चिड़िया ने बंदर को सलाह दी थी। क्या सलाह दी? बंदर भैया, आप भी अपना एक घर बना लीजिए, फिर इस तरह आपको बारिश में भीगना नहीं पड़ेगा, ठीक है। चिड़िया ने तो उसे अच्छी सलाह दी थी कि आप भी एक घर बना लीजिए, इस तरह से फिर आपको बारिश में भीगना नहीं पड़ेगा। लेकिन बंदर ने क्या किया, चिड़िया की बात सुनकर बंदर को गुस्सा आ गया, ठीक है। उसे क्या गुस्सा आया कि एक छोटी सी चिड़िया मुझे सलाह दे रही है, क्योंकि बंदर तो बहुत बड़ा है ना, अपने आप को बड़ा समझ रहा है और चिड़िया को बहुत छोटा समझ रहा है, और उसे गुस्सा आ गया कि ये कितनी सी चिड़िया मेरे को सलाह दे रही है। उसने गुस्से से चिड़िया का घोंसला तोड़ डाला, ठीक है। चिड़िया चीं चीं करती हुई वहां से उड़ गई। उसने दूसरे पेड़ पर अपना घोंसला फिर से बना लिया, क्योंकि चिड़िया मेहनत करने वाली थी, ठीक है, परिश्रम करने वाली थी, मेहनत करने वाली थी। उसने तो क्या किया, फिर से अपना घोंसला बना लिया।
ठीक है? तो इस तरह से इस कहानी की क्या शिक्षा है? ठीक है, इसकी शिक्षा दी हुई शिक्षा क्या मिलती है? मूर्ख को उपदेश देने से अपना ही नुकसान होता है। मूर्ख कौन था यहाँ पर? बंदर। ठीक है, चिड़िया ने उसको उपदेश दिया तो उससे क्या हुआ? मूर्ख को उपदेश देने से अपना ही नुकसान होता है। नुकसान किसका हुआ? चिड़िया का, क्योंकि उसने चिड़िया का घोंसला तोड़ दिया था। और परिश्रम करने वालों को कभी दुखी नहीं होना पड़ता। चिल्ड्रन, ये आपकी शिक्षा है, इस कहानी की शिक्षा। आपने एग्ज़ाम के लिए सिर्फ शिक्षा और भावार्थ ही लर्न करना है। इसके ऊपर लिख लो, लर्न it. शिक्षा और भावार्थ ही आपने लर्न करना है। तो इसकी शिक्षा हो गई, मूर्ख को उपदेश देने से अपना ही नुकसान होता है और परिश्रम करने वालों को कभी दुखी नहीं होना पड़ता। ये हो गई शिक्षा। उसके बाद भावार्थ क्या है? भावार्थ का मतलब कि आपके अंदर क्या भाव उत्पन्न हुए इस कहानी को पढ़कर। तो क्या भाव थे? हमें मूर्ख लोगों से दूर रहना चाहिए। ऐसे लोगों से जो कि मूर्ख हों उनसे हमें दूर ही रहना चाहिए। तो चिल्ड्रन, आप ये भावार्थ अपनी बुक में ऐसे ही लिख सकते हैं जैसे कि मैंने लिखा है, हमें मूर्ख लोगों से दूर रहना चाहिए। आपने एग्ज़ाम के लिए सिर्फ दो ही चीज़ें लर्न करनी है, एक सिर्फ शिक्षा और भावार्थ। ठीक है चिल्ड्रन, सिर्फ शिक्षा और भावार्थ आपने एग्ज़ाम के लिए लर्न करना है। आपके एग्ज़ाम में सिर्फ इस कहानी की, मूर्ख बंदर कहानी की शिक्षा और भावार्थ ही पूछा जाएगा। आपको पहले भी पता है इस बात के लिए, तो आपने सिर्फ शिक्षा और भावार्थ इसका लर्न करना है। Okay children, thank you.